दोस्तों, फ्रांस के बाद अब ब्रिटेन ने भी भारत को एक काफ़ी बड़े फाइटर जेट प्रोग्राम का हिस्सा बनने का ऑफर दिया है और यदि भारत इस प्रोग्राम का हिस्सा बन जाता है तो भारत फिफ्थ नहीं बल्कि सिक्स जनरेशन के भी फाइटर जेट को बनाने में जल्द ही बड़ी कामयाबी हासिल कर पाएगा। अब आपके हिसाब से भारत को इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहिए या फिर नहीं, कमेंट्स में यस और नो के साथ आंसर जरूर लिखिएगा। हम आपको इस प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स बताते हैं। दोस्तों, इस समय फाइटर जेट प्रोग्राम को लेकर के पूरी दुनिया में हलचल है। रिसेंटली एचएएल को फ्रांस की तरफ से ऑफर किया गया है, जिसमें भारत और फ्रांस के बीच में करीब पचास हजार करोड़ रुपए की एक डील होने वाली, जिसके तहत हम राफेल एम फाइटर जेट्स को राफेल से लाएंगे। और फ्रांस ये डील किसी भी कीमत पर भारत से चाहता है, क्योंकि रिसेंटली भारत सरकार ने अपने fifth generation fighter jet programme को मंजूरी दी है। लेकिन अब सवाल खड़ा होता है कि ब्रिटेन आखिर भारत को किस six generation fighter jet programme का हिस्सा बनने का ऑफर दे रहा है। तो आपको याद होगा ब्रिटेन एक प्रोग्राम की शुरुआत की है जिसका नाम है टेम्पेस्ट। ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसके तहत ब्रिटेन सिक्स जनरेशन के लड़ाकू विमानों को तैयार करने के लिए कई देशों को एक साथ कलेक्ट कर रहा है, जिसमें खुद ब्रिटेन, इटली, जापान भाग ले रहे हैं और अब भारत के सामने एक बार फिर इसी प्रोग्राम का ऑफर दिया जा चुका है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। इससे पहले भी ब्रिटेन ने भारत को इसमें पार्टिसिपेट करने का ऑफर दिया था, लेकिन अब शायद कुछ रीजंस की वजह से ये प्रोग्राम आगे नहीं बढ़ पाया, लेकिन अब भारत को एक बार फिर से ऑफर किया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक टेम्पेस्ट विमान अत्याधुनिक तकनीक से लैस होने वाला एक सिक्स जनरेशन का फाइटर जेट होगा, जो कि 2035 तक अपनी पहली उड़ान भरने के लिए पूरी तरीके से तैयार किया जाएगा। अगर इससे होने वाले भारत को बड़े फायदे की बात की जाए तो यहाँ पर भारतीय वैज्ञानिक आसानी से पार्टिसिपेट कर पाएंगे और भारत सिक्स नहीं बल्कि जो फिफ्थ जनरेशन को रिसेंटली भारत सरकार ने मंजूरी दी है, तो हमारे फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट में काम करने में हमें काफी ज्यादा मदद मिलेगी। इसी के साथ हम अपने फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट को उस हिसाब से तैयार कर पाएंगे ताकि हम उसे आसानी से सिक्स जनरेशन में आसानी से कन्वर्ट कर पाएं, यानी कि भारत के लिए दोनों ही तरफ अच्छे रास्ते खुलने वाले हैं। और अगर सिक्स जनरेशन फाइटर जेट्स की बात की जाए तो लगभग सभी देश इस पर काम करना शुरू कर चुके हैं और कई देशों ने तो सीक्रेटली इसको टेस्ट भी कर लिया है। अगर आने वाले सिक्स जनरेशन की कुछ एडवांस क्वालिटीज की बात की जाए तो इसे किसी भी रडार के अंदर पकड़ पाना इम्पॉसिबल होगा। इसके अंदर ऐसे advance AI features, communication system और कई ऐसे सेंसर्स लगाए जाएंगे जो दुश्मन की आने वाली किसी भी मिसाइल को 360 डिग्री तक घुमा सकते हैं। ये हाइपरसोनिक वेपन्स के साथ इंटीग्रेट होने वाले फाइटर जेट्स होंगे जो किसी भी देश के पास होना ही सबसे बड़ी ताकत का संकेत होगा। बाकी आप हमें कमेंट्स बता सकते हैं कि भारत को इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहिए या फिर नहीं। कमेंट्स में अपनी राय जरूर बताइए। भारत के ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।